Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? सो गाइस, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ये soft Glam Makeup Look. वैसे इसका शॉर्ट मैंने पहले अपलोड कर दिया था, बट कुछ लोगों को डिटेल में भी रिव्यू चाहिए होता है, प्रोडक्ट्स के बारे में जानना होता है, तो इसीलिए मैं इसको एज अ डिटेल रिव्यू भी शेयर कर रही हूँ। सो स्किन केयर मैंने पहले ही कर लिया था। स्किन केयर वाला पार्ट मैं आजकल इसलिए स्किप कर देती हूँ कि स्किन केयर सबको अपनी स्किन के अकॉर्डिंग ही करना होता है, तो मैं सोचती हूँ वीडियो को ज़्यादा लंबा क्या करना, छोड़ो, स्किन केयर पहले कर लेती हूँ, मॉइस्चराइज कर लेती हूँ। अच्छा, फिर मैंने अप्लाई किया है पर्पल का प्राइमर, जो कि एक सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। जितने भी फेस पे खड्डे भड्डे होंगे सबको भर के अच्छे से ना बेस को स्मूथ कर देता है। ऑयली स्किन के लिए तो बहुत अच्छा रहता ही है, बट ऑल स्किन टाइप वाले सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यूज़ किया है मार्स का ये न्यू कंसीलर, कैंसल कंसीलर जो उन्होंने लॉन्च किया है। बहुत अच्छा कंसीलर है, ये थिक कंसीलर है, कंसिस्टेंसी इसकी थिक है। सो इसी वजह से ब्लेंड करते टाइम आपको थोड़ा सा एफर्ट डालना पड़ता है। जो ज़्यादा लिक्विडी प्रोडक्ट होते हैं वो जल्दी ब्लेंड हो जाते हैं। लाइक जैसे अब ये फाउंडेशन मैं यूज़ कर रही हूँ, शुगर का ट्रू मैच फाउंडेशन, जो इनका नया फाउंडेशन है, ये बहुत लिक्विड ही है तो ये फटाफट से ब्लेंड हो जाता है। बट जो थिक प्रोडक्ट होते हैं, लाइक जैसे हुडा ब्यूटी के फाउंडेशन की भी बात करो ना, तो वो भी काफ़ी थिक है, तो उनको ना ब्लेंड करते टाइम थोड़ा सा एफर्ट देना पड़ता है। सो बस और कुछ नहीं है। और ये जो थिक प्रोडक्ट होते हैं ना, ये हमें कवरेज बहुत अच्छी दे देते हैं। लिक्विड प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग थिक प्रोडक्ट हमें अच्छी कवरेज देते हैं। इसी वजह से मैं कह रही हूँ ये जो मार्स का कैंसल कंसीलर है बहुत अच्छा है, आपकी पिगमेंटेशन को अच्छे से हाइड करेगा। शेड अपने पिगमेंटेशन के अकॉर्डिंग चूज़ कर लेना, तो एज अ करेक्टर आप इसको यूज़ कर सकते हो। शुगर का फाउंडेशन अच्छे से ब्लेंड किया। अब थोड़ा सा अपने अंडर आइज़ को हाईलाइट कर रही हूँ, बाकी मुझे ज़रूरत नहीं लगी। और मैंने यहाँ पर मेबलिन का एज रिवाइंड कंसीलर और शेड है ये लाइट, इसको यूज़ करके अपनी अंडर आइज़ को मैं अच्छे से हाईलाइट कर लूँगी। अब अपने बेस को सेट करने के लिए मैंने मामाअर्थ का ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज़ किया है। मुझे ना ट्रांसलूसेंट पाउडर बहुत अच्छे लगते हैं, या बनाना पाउडर, ये दो पाउडर मुझे बेहद पसंद है, मतलब मैं इनको बहुत यूज़ करती हूँ। ट्रांसलूसेंट पाउडर से क्या होता है ना, आपको कवरेज नहीं मिलती, बट आपका बेस अच्छे से सेट हो जाता है और आपका जो बेस प्रोडक्ट का कलर होता है वो भी चेंज नहीं होता। बनाना पाउडर से हमें कवरेज भी मिलती है और एक अच्छा सा ब्राइटन इफेक्ट भी आता है हमारे फेस पे। Then अब मैं मार्स का ये आईब्रो पैलेट यूज़ कर रही हूँ अपनी आईब्रोज़ को फिल करने के लिए। ये अफोर्डेबल में बहुत अच्छा पैलेट है, मैं काफ़ी यूज़ करती हूँ इस पैलेट को, तो बहुत अच्छे से हमारी आईब्रोज़ को फिल कर देता है ये। अच्छा, फिर मैंने एक ब्रश लिया और जो भी मेरे फेस पे एक्स्ट्रा पाउडर था उसको अच्छे से डस्ट ऑफ कर दिया। आई मेकअप बहुत सिंपल रखना था मुझे, तो मैंने पहले एक लाइट पिंक शेड लिया, उसे मैंने अपने ट्रांजिशन पे अच्छे से लगाया और ब्लेंड कर दिया। बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि वो बिल्कुल स्मूथ लगे। फिर मैंने एक ब्राइट पिंक शेड लिया और उसको मैंने अपनी पूरी लिड पे लगाया है अच्छे तरीके से। और मैंने यहाँ पर आज स्विस ब्यूटी का आई शेडो पैलेट यूज़ किया है। फिर उसके बाद मैंने एक रोज़ गोल्ड शेड लेके अपने सेंटर ऑफ लिड पे लगा दिया। Then मैंने ये ब्लू कलर का ग्लिटर आईलाइनर लगाया और इसको लगाते ही ना I look अलग ही लेवल पे लग रहा था मुझे। फिर मैंने एन वाई बे का वाइट काजल यूज़ किया और उसके नीचे नीचे मैंने लोअर लैश लाइन पे पिंक कलर का आई शेडो जो मैंने अपनी ट्रांजिशन पे लगाया था उसे अप्लाई किया। एंड उसके बाद मैट लुक का मैं यहाँ पे मस्कारा यूज़ कर रही हूँ और अब मैं inner corner of the eyes को और ब्राउ बोन पे अच्छे से हाईलाइटर लगा के अपने I look को मैं कंप्लीट कर चुकी हूँ। इनसाइट का यहाँ पे मैं ये ब्लश यूज़ कर रही हूँ, बहुत प्यारा पिंक शेड है गाइस। जो भी शेड्स है ना आपको मैं स्क्रीन पे मेंशन करती जा रही हूँ ताकि आपको शेड्स वगैरह के लिए कोई भी दिक्कत ना आए। ये बहुत प्यारा पिंक शेड है। जब भी मैं कोई इस तरीके का आउटफिट पहनती हूँ जो लाइट शेड में होता है तो मैं ये वाला जो ब्लश है ये ज़रूर लगाती हूँ। फेस की कॉन्टोरिंग के लिए मैंने माई ग्लैम पोज का ये ब्राउन्जर यूज़ किया है। इसमें दो शेड होते हैं, एक थोड़ा सा लाइट एक थोड़ा सा डार्क। मैं दोनों को मिक्स करके लगाती हूँ। ट्रस्ट मी गाइज, ये ब्राउन्जर बहुत ही अच्छा है, मुझे बहुत पसंद है ये पर्सनली। जब मुझे बहुत ही सॉफ्ट सा लुक क्रिएट करना होता है ना, मैं ये वाला ब्राउन्जर ज़रूर यूज़ करती हूँ। इनसाइट प्रो का मैं यहाँ पर ये मेकअप फिक्सर यूज़ कर रही हूँ। अच्छा है ये मेकअप फिक्सर। इनसाइट के प्रोडक्ट्स यार बहुत अच्छे होते हैं, नो डाउट। इनसाइट के मार्स के प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे होते हैं। लिपस्टिक के लिए भी मैंने इनसाइट की लिपस्टिक यूज़ की है, जो इनसाइट का मैट लिप क्रीम है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लिपस्टिक्स हैं। इसके ऊपर मैंने स्विस ब्यूटी का लिप ग्लॉस लगाया है। फॉरएवर 52 का मैंने हाइलाइटर लगा के अपने लुक को कर लिया है अच्छे से कंप्लीट। जितने भी मेरे फेस के हाईएस्ट पॉइंट्स हैं वहाँ पे मैंने अच्छे से हाइलाइटर लगा के ब्लेंड किया है और मेरा मेकअप लुक कंप्लीट हो चुका है। सो, कैसा लगा आपको आज का ये मेकअप लुक? पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो, मिलती हूँ गाइज अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.